हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं एक बार फिर आपके लिए एक न्यू क्लास लेकर आया हूं। जैसा कि आपको मालूम है CPCT के फॉर्म सबमिट होने लगे हैं। जिन स्टूडेंट को फॉर्म सबमिट करना है तो प्लीज़ जल्द से जल्द आप लोग फॉर्म को सबमिट कर दीजिए, अपना अपना सेंटर उसमें चॉइस कर लीजिए। और दूसरी बात, अगर आपकी तैयारी बिल्कुल जीरो इस तरह से आप शुरू कर रहे हैं, या जिन स्टूडेंट इसके पहले जो एग्जाम हुआ था वह आप CPCT उसमें क्वालिफाइड नहीं हो पाए हैं, कोई हिंदी की टाइपिंग में फेल हो गया है, कोई इंग्लिश नहीं निकाल पाया, कोई कंप्यूटर की थ्योरी में फेल हो गया, आप लोगों को बिल्कुल भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। इसके पहले वाली क्लास आप जाकर देख सकते हैं, मैंने उसमें बताया है कि कैसे तैयारी करना है। क्या आपके मन में जो डाउट्स हैं आप हमसे पूछें। अगर आपके मन में अभी भी CPCT को लेकर कोई डाउट्स हैं आप हमें कमेंट बॉक्स में टाइप करिए, हम आपको उसको सॉल्यूशन बताएंगे। और दूसरी बात, हम जैसा कि आपको मालूम है मिनिमम एक मंथ रह गया है एग्जाम होने के लिए, यही समझो आप लोग, क्योंकि 24-25 दिसंबर को एग्जाम कंडक्ट करा लिए जाएंगे। तो इसलिए आपसे मैं उम्मीद करता हूँ अपनी तैयारी के लिए ज़्यादा टाइम दीजिए, टाइपिंग पर भी ज़्यादा विशेष ध्यान दीजिए, ठीक है ना। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज के पहले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं और देखते हैं अपना आज का पहला क्वेश्चन। क्वेश्चन हो जाएगा हमारा, एक ईमेल एड्रेस में कितने भाग होते हैं? एक ईमेल एड्रेस में कितने भाग होते हैं? ए हो जाएगा एक भाग, बी हो जाएगा दो भाग, सी हो जाएगा पांच भाग और डी हो जाएगा चार भाग। तो कितने भाग होते हैं दोस्तों? तो एक ईमेल एड्रेस के दो भाग होते हैं। कितने भाग होते हैं? दो भाग होते हैं, यानी हमारा बी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अब चलते हैं दूसरे क्वेश्चन की तरफ। दूसरा क्वेश्चन हो जाएगा, निम्नलिखित में से क्या एम एस एक्सेल में, एम एस एक्सेल में एक प्रासंगिक कमांड नहीं है? एम एस एक्सेल में एक प्रासंगिक कमांड नहीं है। देखते हैं इनके ऑप्शंस क्या हैं। ऑप्शन ए हो जाएगा मर्ज और सेंटर, बी हो जाएगा रैप और टेक्स्ट, और हमारा सी हो जाएगा स्लाइड शो, और डी हो जाएगा ऑटोसम। तो देखते हैं, देखिए मर्ज और सेंटर ये हमारे एक्सेल में है, ऑप्शन है, और रैप टेक्स्ट ये भी हमारे ऑप्शन में, स्लाइड शो ये नहीं है दोस्तों, क्योंकि स्लाइड शो का यूज कहाँ किया जाता है? पावर पॉइंट में किया जाता है। कहाँ किया जाता है? पावर पॉइंट के अंदर स्लाइड शो का यूज किया जाता है, ठीक है ना। अब चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन। हमारा जो तीसरा क्वेश्चन हो जाएगा वह हो जाएगा एम एस वर्ड 2007 में डॉक्यूमेंट को बंद करने के लिए फाइल या ऑफिस बटन मेनू में निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से विकल्प का प्रयोग किया जाता है। अच्छा, यहाँ पर आपको एक बात क्लियर कर दूं कि देखिए एम एस वर्ड जो 2007 होता था उसमें सबसे पहला मेनू ऑफिस बटन होता था। कौन सा होता था? ऑफिस बटन होता था। आप यही आपको एक चेंज करके एम एस वर्ड 2016 में जो क्वेश्चन पूछा जाता है वह यह पूछा जाता है कि एम एस वर्ड 2016 में सबसे पहला मेनू कौन सा है। तो देखिए सबसे पहला मेनू यहाँ पर फाइल यानी ऑफिस बटन हटाकर, यानी फाइल का ऑप्शन, सॉरी फाइल को ही ऑफिस बटन बोलते हैं, जो सबसे ऊपर आपने देखा होगा आता था यहाँ पर, तो वो फाइल का माने ऑफिस बटन का बटन हटाकर डायरेक्ट फाइल का ऑप्शन दे दिया गया है। ऑफिस बटन का जो एक गोल आइकन होता था वो वहां से हटा दिया गया है, ठीक है ना दोस्तों। उसके बदले क्या कर दिया गया है, सबसे पहला बटन ऑप्शन कर दिया गया है फाइल मेनू का। कौन सा कर दिया गया है? फाइल मेनू का, ठीक है ना।
अब एक चीज़ और मैं आपको बता दूं, और वही 2016 में सबसे पहला बटन जो ऑफिस बटन के बाद होता था, ऑफिस बटन के बाद जो मेनू होता था वह हमारा होम बटन होता था, होम टैब होता था। होम टैब के ऊपर ही हमारा जो ऑफिस बटन होता था। क्लियर है ना। अब आप लोग अगर चलाते होंगे, आपने देखा होगा प्रैक्टिकली, तो आप करके भी उसको देख लेना। अब यहाँ से चलते हैं हम अपने कहाँ पर, कोई, ए, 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 उसके ऑब्जेक्ट की तरफ। ऑब्जेक्ट हो जाएगा हमारा, ए हो जाएगा क्विट, बी हो जाएगा क्लोज, और सी हो जाएगा एग्जिट, और डी हो जाएगा न्यू। तो हमारा जो उसका सही आंसर हो जाएगा वह क्या हो जाएगा, क्लोज हो जाएगा। क्या हो जाएगा, क्लोज हो जाएगा, यानी हमारा बी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा दोस्तों, क्लोज हो जाएगा। क्वेश्चन क्या था यहाँ पर, क्वेश्चन था हमारा एम एस वर्ड 2007 में डॉक्यूमेंट को बंद करने के लिए फाइल या ऑफिस बटन मेनू में निम्नलिखित में से किस विकल्प का प्रयोग किया जाता है। तो किस विकल्प का प्रयोग किया जाता है, तो क्लोज बटन का प्रयोग किया जाता है। किसका, क्लोज टैब का यूज किया जाता है या क्लोज बटन को दबाया जाता है। चलते हैं अपने चौथे क्वेश्चन की तरफ। चौथा क्वेश्चन हो जाएगा हमारा खालिस्तान मेमोरी एक वॉलेटाइल मेमोरी है और पढ़ने व लिखने दोनों ऑप्शन की अनुमति देती है। तो कौन सी मेमोरी है उसको आपको बताना। उसके पहले आप इनके ऑब्जेक्ट देख लीजिए, ऑब्जेक्ट क्या क्या दिए गए हैं। ऑब्जेक्ट ए हो जाएगा हमारा रोम, बी हो जाएगा रैम, और सी हो जाएगा ई पी रोम, और हमारा डी हो जाएगा रेड। ठीक है ना। तो देखते हैं हमारा जो इसका सही आंसर हो जाएगा वह क्या हो जाएगा दोस्तों, रैम हो जाएगा। क्या हो जाएगा, रैम। रैम क्या है, एक वॉलेटाइल मेमोरी है दोस्तों। क्या है, एक वॉलेटाइल मेमोरी है जिसको आप पढ़ सकते हैं और लिखने दोनों ऑप्शन की अनुमति आपको मिलती है। ठीक है ना। क्योंकि देखिए रोम आपके लिए जो रोम ऑप्शन दिया गया है वो रीड ओनली मेमोरी, केवल आप पढ़ सकते हैं। यहाँ पर नीचे भी सी ऑप्शन में देखिए erasable program read, erasable program read only memory, ठीक है ना। पर यहां पे क्या पूछा गया, वॉलेटाइल मेमोरी के बारे में। और वॉलेटाइल मेमोरी कौन सी है, रैम ही है दोस्तों। रैम का फुल फॉर्म क्या होता है, रैंडम एक्सेस मेमोरी। इसलिए हमारा हो जाएगा रैम मेमोरी एक वॉलेटाइल मेमोरी है, ठीक है ना, जो पढ़ने व लिखने दोनों ऑप्शन की अनुमति देती है। क्लियर है। अब चलते हैं अपने पांचवें क्वेश्चन की तरफ। जो पांचवा क्वेश्चन हो जाएगा वह हो जाएगा दोस्तों हमारा निम्नलिखित में से क्या एक नॉन इंपैक्ट फोटोकॉपियर तकनीक का प्रयोग करता है। निम्नलिखित में से क्या, निम्नलिखित में से क्या एक नॉन इंपैक्ट कॉपी फोटोकॉपियर तकनीक का प्रयोग करता है। ए हो जाएगा लेजर प्रिंटर, बी हो जाएगा ड्रम प्रिंटर, सी हो जाएगा इंकजेट प्रिंटर और डी हो जाएगा डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर। तो हमारा जो इसका सही आंसर हो जाएगा वह क्या हो जाएगा दोस्तों, वह हो जाएगा हमारा लेजर प्रिंटर। क्या हो जाएगा, लेजर प्रिंटर, यानी हमारा ए ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन क्या था, नॉन इंपैक्ट फोटोकॉपियर तकनीक का प्रयोग। देखिए यहाँ पर प्रिंटर दो प्रकार के होते हैं, आपको क्लियर करते हैं। एक होता है इंपैक्ट प्रिंटर, एक होता है नॉन इंपैक्ट प्रिंटर, ठीक है ना। जो नॉन इंपैक्ट प्रिंटर होते हैं उनमें रिबन और हैमर का यूज नहीं किया जाता है, जो कि आप देख रहे हैं लेजर प्रिंटर है। बाकी देखिए जो हमारा सही आंसर है लेजर प्रिंटर हो जाएगा, और बाकी देखिए drum printer, inkjet printer, dot matrix printer, इनमें कहीं ना कहीं हैमर और रिबन का यूज किया जाता है, और ये सारे के सारे हमारे इंपैक्ट प्रिंटर के अंतर्गत आते हैं। अब चलते हैं अपने छठवें क्वेश्चन की तरफ। जो छठवां जो क्वेश्चन हो जाएगा वह हो जाएगा निम्नलिखित में से क्या एक प्लॉटर का सबसे अच्छा वर्णन करता है? निम्नलिखित में से क्या एक प्लॉटर का सबसे अच्छा वर्णन करता है? ये हो जाएगा अच्छी गुणवत्ता वाले ग्राफिक्स उत्पन्न करने के लिए एक इनपुट डिवाइस, बी हो जाएगा ड्राइंग और ग्राफिक्स बनाने के लिए एक आउटपुट डिवाइस, सी हो जाएगा कैमरा लेंस का प्रयोग करने वाली एक तीव्र आउटपुट डिवाइस, और डी हो जाएगा ग्राफिक्स बनाने के लिए एक इनपुट डिवाइस। हमारा जो इसका सही आंसर हो जाएगा वह क्या हो जाएगा दोस्तों? निम्नलिखित, सॉरी दोस्तों, हमारा जो सही आंसर हो जाएगा बी हो जाएगा ड्राइंग और ग्राफिक्स बनाने के लिए एक आउटपुट डिवाइस। क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन क्या था? एक प्लॉटर यानी एक प्लॉटर का सबसे अच्छा वर्णन करता है ड्राइंग और ग्राफिक्स बनाने के लिए एक बहुत बढ़िया आउटपुट देता है ये, ठीक है ना। अब चलते हैं अपने सातवें क्वेश्चन की तरफ। देखिए जो सातवां जो क्वेश्चन हो जाएगा, यहाँ आप देख लीजिए, सातवां क्वेश्चन हो जाएगा निम्नलिखित में से क्या एम एस वर्ड की मील मेल मर्ज सुविधा का प्रयोग करने के लिए आवश्यक चरण नहीं है। जो मेल मर्ज प्रक्रिया होती है हमारे एम एस वर्ड में, उसके लिए कोई एक प्रयोग माने एक खास कोई ऑप्शन नहीं है, चरण नहीं है करने के लिए, ठीक है ना। तो देखते हैं हम ऑप्शन देखते हैं, ऑप्शन क्या, ए ऑप्शन हो जाएगा हमारा वर्ड में एक नया डॉक्यूमेंट खोलना और मेल मर्ज प्रक्रिया आरंभ करना। ए ऑप्शन तो हमारा ये हो जाएगा। बी ऑप्शन देखते हैं, बी हो जाएगा हमारा डॉक्यूमेंट को एक डेटा स्रोत में लिंक करना। सी हो जाएगा डॉक्यूमेंट और डेटा स्रोत दोनों में स्पेल चेक करना यानी स्पेलिंग चेक करना। और हमारा डी हो जाएगा फॉर्म अक्षरों को प्रीव्यू और प्रिंट करना, ठीक है ना। तो हमारा जो इसका सही आंसर हो जाएगा वो सी हो जाएगा। यहाँ पर है डॉक्यूमेंट और डेटा स्रोत दोनों को स्पेलिंग चेक करना, ये हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ये एक चरण नहीं है हमारा, ठीक है ना। क्या नहीं है ये, ये एक स्टेप नहीं है हमारा, ठीक है ना, मेल मर्ज का। तो हमारा सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अब चलते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। आठवां क्वेश्चन हो जाएगा निम्नलिखित में से क्या माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट 2007 में एक वैध व्यू विकल्प नहीं है? क्या है क्वेश्चन? निम्नलिखित में से क्या माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट 2007 में एक वैध व्यू विकल्प नहीं है? ए हो जाएगा स्लाइड सॉर्टर व्यू, और बी हो जाएगा स्लाइड मास्टर व्यू, और सी हो जाएगा स्लाइड शो व्यू, और डी हो जाएगा नॉर्मल व्यू। हमारा जो इसका सही आंसर हो जाएगा वह क्या हो जाएगा? C option slide show view. क्या हो जाएगा? स्लाइड शो व्यू। ये हमारा एक ऑप्शन नहीं है, ठीक है ना। अब चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। जो नौवां क्वेश्चन हो जाएगा वह हो जाएगा निम्नलिखित में से क्या एक सर्च इंजन है? इसमें से बताना है सर्च इंजन कौन सा है। ए हो जाएगा मैक्रोमीडिया फ्लैश, बी हो जाएगा गूगल, और सी हो जाएगा नेटस्केप, और बी हो जाएगा हमारा क्रोम, डी हो जाएगा हमारा क्रोम। हमारा जो इसका सही आंसर हो जाएगा वह क्या हो जाएगा हमारा, वह हो जाएगा गूगल। हमारा एक सर्च इंजन है, ये वेब ब्राउजर है, ठीक है ना, क्रोम। तो हमारा जो सही आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा? गूगल हो जाएगा, ठीक है ना। गूगल एक सर्च इंजन है।
दसवां क्वेश्चन देखते हैं। दसवां क्वेश्चन हो जाएगा, एक वेबसाइट होस्ट करने के लिए निम्नलिखित में से कहाँ से स्पेस खरीदना होता है? एक वेबसाइट को होस्ट करने के लिए निम्नलिखित में से कहाँ से स्पेस खरीदना होता है? देखते हैं इनके ऑप्शंस क्या हैं। ऑप्शन हमारा एक हो जाएगा नासा से, बी हो जाएगा माइक्रोसॉफ्ट से, सी हो जाएगा वेब होस्टिंग कंपनी से, और हमारा डी हो जाएगा डब्ल्यू थ्री सी। ठीक है ना, हमारा जो इसका सही आंसर हो जाएगा वह क्या हो जाएगा दोस्तों, वह हो जाएगा वेब होस्टिंग कंपनी से खरीदना होता है। किससे खरीदना होता है? वेब होस्टिंग कंपनी से खरीदना होता है। ग्यारहवां क्वेश्चन देखते हैं। ग्यारहवां जो क्वेश्चन हो जाएगा वह हो जाएगा डी एन एस किसका संक्षिप्त नाम है? डी एन एस का फुल फॉर्म आपको बताना है। ए हो जाएगा डायनामिक नेमिंग सिस्टम, बी हो जाएगा डायनामिक नेटवर्क सिस्टम, सी हो जाएगा डोमेन नेम सिस्टम, और हमारा डी हो जाएगा डोमेन नेटवर्क सिस्टम। हमारा जो इसका सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा हमारा डोमेन नेम सिस्टम। क्या हो जाएगा? डोमेन नेम सिस्टम, यानी सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर जो बारहवां क्वेश्चन दिया गया है वह निम्नलिखित में से क्या हार्डवेयर नहीं है, इनमें से बताना है हार्डवेयर नहीं है। हार्डवेयर देखिए आपको मालूम है, एक बार फिर आपको क्लियर कर देता हूँ। हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर में अंतर ये, हार्डवेयर वो है जिसे आप हाथ से छू सकते हैं और महसूस कर सकते हैं, स्पर्श कर सकते हैं, और सॉफ्टवेयर वो है जिन्हें आप छू नहीं सकते हैं, केवल देख सकते हैं। तो ए हो जाएगा सीपीयू, बी हो जाएगा प्लॉटर, और हमारा सी हो जाएगा रैम, और डी हो जाएगा वर्चुअल मेमोरी। और यहाँ पर क्या पूछा गया है कि हार्डवेयर नहीं है, तो देखिए हमारा जो इसका सही आंसर हो जाएगा फिर क्या हो जाएगा, वर्चुअल मेमोरी। रैम को आप छू सकते हैं, प्लॉटर को छू सकते हैं, सीपीयू को आप स्पर्श कर सकते हैं, पर वर्चुअल मेमोरी को आप नहीं छू सकते हैं। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहां पर तेरहवां क्वेश्चन है, A S C I I का पूर्ण रूप है, यानी पूर्ण आपको इस ए एस सी आई का पूरा नाम बताना है। तो देखते हैं इनके ए ऑप्शन क्या है, American scientific code for information interchange, B हो जाएगा American scientific code for international interchange, और सी हो जाएगा American standard code for intelligence interchange, और डी हो जाएगा American standard code code for information interchange. हमारा जो इसका सही आंसर हो जाएगा वह डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा दोस्तों। क्या है हमारा डी ऑप्शन? हमारा डी ऑप्शन हो जाएगा अमेरिकन स्टैंडर्ड, क्या अमेरिकन स्टैंडर्ड कोड, थोड़ा ऊपर कर देते हैं, दिख नहीं रहा हो यहाँ से देखिए, American standard code for information interchange. Clear है ना। अब देखते हैं अपने चौदहवां क्वेश्चन। चौदहवां जो क्वेश्चन हो जाएगा वह हो जाएगा हमारा विंडोज सेवन में माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट आरंभ करने का सही क्रम निम्नलिखित में से क्या है। देखिए विंडोज सेवन में माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट का शुरू करने का बिल्कुल सही क्रम आपको बताना। एक हो जाएगा स्टार्ट, फिर हो जाएगा ऑल प्रोग्राम, फिर my office M S power point. इसके बाद बी ऑप्शन देखते हैं start my document M S power point 2010। इसके बाद सी हो जाएगा start my computer M S power point 2010। इसके बाद हो जाएगा स्टार्ट ऑल प्रोग्राम और एम एस वर्ड और एम एस ऑफिस। हमारा जो इसका सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा ए ही ऑप्शन, यानी सबसे पहले आप जाएंगे स्टार्ट बटन पर, जाएंगे ऑल प्रोग्राम, फिर my office और फिर एम एस पावर पॉइंट, यानी हमारा ए ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा दोस्तों। अब चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर जो पंद्रहवां क्वेश्चन दिया गया है वह हो जाएगा वेब पेज एक्सेस करने के लिए प्रयोग किया जाने वाला प्रोटोकॉल है। वेब पेज एक्सेस करने के लिए प्रयोग किया जाने वाला प्रोटोकॉल है। देखिए वेब पेज को एक्सेस करने के लिए किस प्रोटोकॉल का उपयोग किया जाता है, ए हो जाएगा एफ टी पी और बी हो जाएगा एच टी टी पी और हमारा सी हो जाएगा डब्ल्यू सी थ्री। देखिए आप लोगों को कमेंट बॉक्स में डब्ल्यू थ्री सी बताना है कि ये क्या है। देखिए आप लोग अगर कमेंट करके बताएंगे तो हमें भी लगेगा आप लोगों की तैयारी अच्छी चल रही है। जिस स्टूडेंट को डब्ल्यू थ्री सी का मालूम है कि ये क्या है क्या नहीं है, उसको कमेंट बॉक्स में आप टाइप करके बताएं। और डी डी ऑप्शन हो जाएगा आई सी एम पी, ठीक है ना। हमारा पर जो इसका सही आंसर हो जाएगा वह कौन सा हो जाएगा दोस्तों, एच टी टी पी। क्या हो जाएगा, H T T P, hyper text transfer protocol. क्या हो जाएगा, हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल, ठीक है ना। चलते हैं सोलहवें क्वेश्चन की तरफ। जो सोलहवां क्वेश्चन हो जाएगा वह हो जाएगा पोषित शब्दों में क्या हो जाएगा, पोषित शब्दों में छवियों आदि को एक ऐसे प्रारूप में जिसे सीपीयू प्रोसेस कर सकता है में ट्रांसलेट करने के लिए प्रयोग की जाने वाली हार्डवेयर डिवाइस कौन सी है। देखते हैं ए ऑप्शन हो जाएगा हमारा डिवाइस ड्राइवर, बी हो जाएगा डिवाइस रीडर, सी हो जाएगा इनपुट डिवाइस और हमारा डी हो जाएगा आउटपुट डिवाइस। हमारा जो इसका सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा हमारा इनपुट डिवाइस। क्या हो जाएगा, इनपुट डिवाइस। क्वेश्चन क्या था, पोषित शब्दों में छवियों आदि को एक ऐसे प्रारूप में सीपीयू प्रोसेस कर सकता है जो या मैं ट्रांसलेट करने के लिए प्रयोग की जाने वाली हार्डवेयर डिवाइस कौन सी है। तो हमारी कौन सी है वो इनपुट डिवाइस है। कौन सी है दोस्तों, इनपुट डिवाइस है। अब चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। यहां से देखिए सत्तरवां क्वेश्चन हो जाएगा, जब कंप्यूटर सिस्टम में कोई त्रुटियां आ जाती हैं तो जिस प्रक्रिया के माध्यम से यूजर को एक त्रुटि क्या हो जाएगा, एक त्रुटि संदेश प्राप्त होता है उसे क्या कहा जाता है। देखते हैं इनके ऑप्शंस क्या हैं। ऑप्शन हमारा एक हो जाएगा मेमोरी मैनेजमेंट, भी हो जाएगा बफर लोडर और हमारा सी हो जाएगा एरर हेडिंग हैंडलिंग और हमारा डी हो जाएगा प्रोसेस मैनेजमेंट। हमारा जिसका सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा एरर हैंडलिंग, ठीक है ना। हमारा सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अठारहवां क्वेश्चन देखते हैं। अठारहवां क्वेश्चन हो जाएगा निम्नलिखित में से क्या एक ईमेल सर्विस प्रदाता नहीं है। निम्नलिखित में से क्या एक ईमेल सर्विस प्रदाता नहीं है। ए ऑप्शन हो जाएगा हॉटमेल, बी हो जाएगा हमारा जीमेल, सी हो जाएगा बिंग और डी हो जाएगा याहू मेल। हमारा जो इसका सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा बिंग। और बिंग का निर्माण किसने किया है आप लोग कमेंट बॉक्स में टाइप करके जरूर बताइए। हिंट कर देता हूं, एम से कंपनी का नाम स्टार्ट है। तो देखिए यहाँ पर निम्नलिखित में से क्या एक ईमेल सर्विस प्रदाता नहीं है, तो बिंग नहीं है, ठीक है ना। हॉटमेल के जरिए आप ईमेल भेज सकते हैं, जीमेल से तो आप भेजते होंगे, मोबाइल में होंगी आपकी, याहू के द्वारा भी आप भेज सकते हैं, ठीक है ना। लेकिन बाकी बिंग नहीं है हमारा, ठीक है ना। बिंग क्या है आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए किसने इसका आविष्कार किया। आप चलते हैं उन्नीसवें क्वेश्चन की तरफ। बैंक एटीएम सुविधा खाली स्थान एक उदाहरण है। देखिए जो बैंक के एटीएम मशीन होती है वे किस नेटवर्क का उदाहरण है, क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि जो बैंक के एटीएम होते हैं वे किस नेटवर्क पर कार्य करते हैं, ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता था। पर यहाँ पर क्वेश्चन है बैंक एटीएम सुविधा खाली स्थान का एक उदाहरण है। देखते हैं इनका ए ऑप्शन हो जाएगा एल एन लैन, बी हो जाएगा डब्ल्यू ए एन वैन और सी हो जाएगा मैन और डी हो जाएगा पर्सनल एरिया नेटवर्क। हमारा जो इसका सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा हमारा किसका उदाहरण है ये, ये हमारा डब्ल्यू ए एन यानी वाइड एरिया नेटवर्क का उदाहरण है। किसका उदाहरण है? वाइड एरिया नेटवर्क का उदाहरण है हमारा, ठीक है ना, क्लियर है। अब चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा जो बीसवां क्वेश्चन हो जाएगा वह हो जाएगा वर्गीकृत नेटवर्क को खालिस्तान भी कहा जाता है। वर्गीकृत नेटवर्क को खालिस्तान भी क्या कहा जाता है, देखते देखिए क्या कहा जाता है, देखते हैं। ए हो जाएगा ट्री टोपोलॉजी भी हो जाएगा हाइब्रिड टोपोलॉजी और सी हो जाएगा मेश टोपोलॉजी और डी हो जाएगा बस टोपोलॉजी। तो देखिए वर्गीकृत वर्गीकृत नेटवर्क को क्या कहा जाता है, तो ट्री टोपोलॉजी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? ट्री टोपोलॉजी कहा जाता है। क्योंकि आपको मालूम होगा दोस्तों वर्गीकृत आपको पेड़ पेड़ की आकृति बता दी, ट्री की आकृति, कोई यहाँ से एक डगार चली जाती है, कोई यहाँ से एक तना चले जाती है, सारी चीज उसका एक एग्जाम्पल दिया हुआ है, ठीक है ना। आप इक्कीसवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इक्कीसवां जो क्वेश्चन हो जाएगा हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा सबसे तीव्र गति वाला प्रिंटर है। कई बार मैं आपको क्लास में बता चुका हूं, एक बार फिर मैं आपको बताऊंगा निम्न में से कौन सा सबसे तीव्र गति वाला प्रिंटर। ए हो जाएगा डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर, बी हो जाएगा थर्मल प्रिंटर, सी हो जाएगा इंकजेट प्रिंटर और डी हो जाएगा लेजर प्रिंटर। पर जो सबसे तेज और सबसे फास्ट गति का प्रिंटर है वह कौन सा हो जाएगा दोस्तों, लेजर प्रिंटर हो जाएगा। कौन सा प्रिंटर हो जाएगा? Laser printer. एक अपोजिट क्वेश्चन, सबसे धीमी गति से प्रिंट करने वाला प्रिंटर कौन सा है हमारा? डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर है दोस्तों। कौन सा प्रिंटर है? डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर है। चलते हैं अगली क्वेश्चन की तरफ। इसके बाद जो बाईसवां क्वेश्चन हो जाएगा वह हो जाएगा दोस्तों हमारा, डिलीट कुंजी दबाने पर टेक्स्ट डिलीट हो जाता है, यानी होता है डिलीट कुंजी दबाने पर खाली स्थान टेक्स्ट डिलीट हो जाता है। ए ऑप्शन हो जाएगा इंसर्शन पॉइंट के दाईं ओर और बी हो जाएगा इंसर्शन पॉइंट के बाईं ओर और सी हो जाएगा इंसर्शन पॉइंट के दोनों ओर और डी हो जाएगा पूरा। हमारा जो इसका सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा इंसर्शन पॉइंट के दाईं ओर। कौन सा दोस्तों? दाईं ओर। देखिए अब यहाँ पर एक क्वेश्चन बनता है कि जी इंसर्शन पॉइंट क्या होता है दोस्तों। इंसर्शन पॉइंट आप स्क्रीन पर देखते होंगे, जो यहाँ पर आप टाइप करते हैं बार बार गायब होता है आता है, गायब होता आता है, इंसर्शन पॉइंट उसको बोलते हैं, ठीक है ना। आई की आकृति में ऐसे दिखता है वो इंसर्शन पॉइंट, ठीक है ना। तो क्या होता है, डिलीट कुंजी दबाने से इंसर्शन पॉइंट के दाईं ओर, किस साइड, दाईं ओर का एक बटन डिलीट होता है। सॉरी दोस्तों, दाईं ओर इस साइड का डिलीट होता है, ये हटा दीजिए यहाँ से, ठीक है ना। दाईं ओर का एक इंसर्शन पॉइंट माने दाईं ओर का एक वर्ड हमारा डिलीट हो जाता है। आप चलते हैं तेईसवें क्वेश्चन की तरफ। तेईसवां क्वेश्चन को स्किप करेंगे, डायरेक्ट चौबीसवें क्वेश्चन की तरफ आ जाएंगे। उस क्वेश्चन में थोड़ी सी मिस्टेक थी इसलिए दोस्तों हमारा जो चौबीसवां जो क्वेश्चन हो जाएगा वह देखेंगे, वह जानेंगे क्या है हमारा चौबीसवां क्वेश्चन।
देखते हैं निम्नलिखित में से किस प्रकार की डिस्क में एक बार अभी माने अभी लिखित यानी रिकॉर्ड की गई सामग्री यूजर द्वारा संशोधित या मिटाई नहीं जा सकती, उसको क्या बोलते हैं। देखिए क्या है क्वेश्चन, अच्छे से आप लोग देख लीजिए क्योंकि ये क्वेश्चन एग्जाम में बनते हैं, ठीक है ना। यहाँ पर क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से किस प्रकार की डिस्क में एक बार अभी लिखित यानी रिकॉर्ड की गई सामग्री यूजर द्वारा संशोधित या मिटाई नहीं जा सकती हैं। ये हो जाएगा राइट ओनली, बी हो जाएगा रीड ओनली और सी हो जाएगा रन ओनली और डी हो जाएगा रीड एंड राइट ओनली। तो हमारा जो इसका सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा हमारा रीड ओनली। क्या हो जाएगा? रीड ओनली, यानी बी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अब पच्चीसवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। पच्चीसवां जो क्वेश्चन हो जाएगा हमारा वह हो जाएगा डाटा बेस के संबंध में टेलीफोन नंबर, जन्म तिथि और ग्राहक के नाम का प्रत्येक संयोजन निम्नलिखित में से किसका उदाहरण है। तो देखते हैं, ए हो जाएगा रिकॉर्ड का, बी हो जाएगा सीक्वेंस का और सी हो जाएगा फाइल का और हमारा डी हो जाएगा डाटा बेस का। हमारा जो इसका सही आंसर हो जाएगा वह क्या हो जाएगा, रिकॉर्ड का। क्या हो जाएगा, रिकॉर्ड का, यानी हमारा ए ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। दोस्तों चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा जो छब्बीसवां क्वेश्चन हो जाएगा वह हो जाएगा हाई लेवल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में लिखे गए कंप्यूटर प्रोग्राम्स के संस्करण को जो मनुष्य द्वारा पाठनीय है उन्हें क्या कहा जाता है। देखते हैं इनके ऑप्शंस क्या हैं। ऑप्शन ए हो जाएगा बाइनरी कोड, बी हो जाएगा इंस्ट्रक्शन कोड और सी हो जाएगा सोर्स कोड और हमारा डी हो जाएगा एग्जीक्यूटेबल कोड। हमारा जो इसका सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा हमारा सोर्स कोड, ठीक है ना। अब चलते हैं अपने सत्ताईसवें क्वेश्चन की तरफ। सत्ताईसवें क्वेश्चन हो जाएगा किसी प्रोग्राम में त्रुटियों की पहचान करना और उन्हें सही करना खालिस्तान कहलाता है। ए हो जाएगा कंपाइलिंग, बी हो जाएगा हमारा डिबगिंग और हमारा सी हो जाएगा ग्राइंडिंग और डी हो जाएगा इंटरप्रिंटिंग। क्या हो जाएगा, इंटरप्रिंटिंग। हमारा जो इसका सही आंसर हो जाएगा वह क्या हो जाएगा, डिबगिंग, यानी बी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। अब थोड़ा और आगे चलते हैं, देखते हैं अगला क्वेश्चन। अट्ठाईसवां जो क्वेश्चन हो जाएगा हमारा वह हो जाएगा हमारा पहला कंप्यूटर टू कंप्यूटर, क्या क्या हो जाएगा क्वेश्चन, पहला कंप्यूटर टू कंप्यूटर लिंक खाली स्थान पर स्थापित किया गया था। ये हो जाएगा आई नेट, भी हो जाएगा हमारा एन एस एफ नेट और हमारा सी हो जाएगा अरपा नेट और भी डी हो जाएगा हमारा भी नेट, ठीक है ना। जो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा हमारा दोस्तों अरपा नेट। क्या हो जाएगा, अरपा नेट, यानी सी ऑप्शन बिल्कुल हमारा सही हो जाएगा। अब और थोड़ा आगे चलते हैं, देखते हैं हमारा जो उनतीसवां क्वेश्चन हो जाएगा वह हो जाएगा हमारा निम्नलिखित में से कौन सा सॉफ्टवेयर टेक्स्ट आधारित डॉक्यूमेंट बनाने के लिए प्रयोग किया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा सॉफ्टवेयर टेक्स्ट आधारित डॉक्यूमेंट बनाने के लिए प्रयोग किया जाता है। आप सबको इसका आंसर मालूम होना चाहिए, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। ये हो जाएगा डी बी एम एस, भी हो जाएगा स्वीट्स और हमारा सी हो जाएगा स्प्रेडशीट और डी हो जाएगा वर्ड प्रोसेसर। तो कौन सा हमारा सही आंसर हो जाएगा, वर्ड प्रोसेसर हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। इसके बाद देखते हैं अपना अगला क्वेश्चन।
हमारा जो तीसवा क्वेश्चन हो जाएगा वो हो जाएगा डेस्कटॉप पर एक छोटा सा तीर या टिमटिमाता प्रतीक चले चलायमान सूचक यानी मूवमेंट एंटिटी होता है जो खाली कहलाता है। ए हो जाएगा माउस, बी हो जाएगा लोगो और हमारा सी हो जाएगा हैंड और डी हो जाएगा कर्सर। हमारा जो इसका सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी ऑप्शन कर्सर। आप सबको मालूम था, नॉर्मल सा क्वेश्चन था। और इसी के साथ दोस्तों क्लास हमारी पूरी होती है। उम्मीद है आपको क्लास पसंद आई होगी। जल्द हम एक और क्लास से एक और क्लास के साथ आपके साथ आएंगे। मिलते हैं अपनी अगली क्लास में, तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार।